नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 11 जनवरी दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। भजनलाल सरकार ने दूसरा बड़ा फेरबदल करते हुए 40 आईएएस अधिकारियों का ट्रांसफर कर दिया है। इसमें सुबोध अग्रवाल को जलदाय विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव से इंदिरा गांधी पंचायती राज संस्थान के अध्यक्ष के तौर पर पोस्टिंग दी है। वहीं अभय कुमार को एसीएस जल संसाधन विभाग के पद पर लगाया है। पूर्व सीएम गहलोत के प्रमुख सचिव रहे कुलदीप रांका को एसीएस सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग में लगाया गया है। गहलोत सरकार वित्त विभाग संभालते रहे अखिल अरोड़ा को भजनलाल सरकार में भी यही विभाग संभालने की जिम्मेदारी दी गई है। संदेश नायक सीएम के विशिष्ट सचिव टी रविकांत को सीएम के प्रमुख सचिव का अतिरिक्त चार्ज राजफैड के एमडी संदेश नायक को सीएम के विशिष्ट सचिव के पद पर लगाया गया है। सीएम के प्रमुख सचिव के पद पर अभी स्थायी पोस्टिंग होना बाकी है। टी रविकांत को सीएम के प्रमुख सचिव का अतिरिक्त चार्ज दिया गया है। सीएम बनने के बाद मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा पहली बार पुष्कर पहुंचे, जहां उन्होंने गांव गन्नाहेड़ा में विकसित भारत संकल्प यात्रा शिविर का अवलोकन किया। इसके बाद उन्होंने पुष्कर स्थित विश्व के एकमात्र जगत पिता ब्रह्मा मंदिर के दर्शन कर पुष्कर सरोवर की पूजा अर्चना की। इस दौरान सीएम भ्रष्टाचार और पेपर लीक को लेकर पूर्ववर्ती सरकार पर निशाना साधा। सीएम ने शिविर में आए लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि केंद्र और राज्य सरकार की लोक कल्याणकारी योजनाओं को घर घर तक पहुंचाया जाएगा, जिससे आमजन को योजना का लाभ मिल सके। इस दौरान सीएम भजनलाल ने पूर्व में रही गहलोत सरकार पर भी जमकर निशाना साधा। शिविर को संबोधित करते हुए सीएम भजनलाल ने कहा कि चुनाव में किए वादे समय रहते पूरे किए जाएंगे। हमारी सरकार को अभी एक महीना ही हुआ है, एक जनवरी से फैसले लेने शुरू हो गए हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव सचिन पायलट ने कहा कि टिकट वितरण के समय बहुत कबड्डी चली। अब अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा भी जानते हैं और युवक कांग्रेस अध्यक्ष अभिमन्यु पूनिया भी। हमारी पार्टी बड़ी पार्टी है, सभी की राय होती है। फिर तय किया गया कि किसी युवा को टिकट दिया जाए और रगड़ाई किए हुए को टिकट मिले। तब कहीं जाकर अभिमन्यु को संगरिया से टिकट मिला। पायलट प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में युवक कांग्रेस की प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में बोल रहे थे। अयोध्या में राम मंदिर दर्शन के लिए जाने के सवाल पर पायलट ने कहा, राम मंदिर जाने के लिए किसी निमंत्रण की जरूरत नहीं है, मेरा जब मन होगा मैं जाऊंगा। हम सब भगवान राम को मानते हैं और मानते रहेंगे, लेकिन बीजेपी जिस तरह लाभ देना चाहती है वह गलत है। मीडिया से बातचीत में डोटासरा ने कहा कि राम मंदिर एवं अयोध्या भाजपा के हैं, कार्यालय हैं क्या? हमारे श्री राम जी का मंदिर है, हमारी आस्थाएं हैं, हम उनके कहने से जाएंगे या रुकेंगे क्या? भगवान के दर पर जाने के लिए कोई निमंत्रण होता है क्या?
बूंदी के तालेड़ा थाना क्षेत्र में जाल की झोपड़िया गांव के चर्चित ट्रिपल मर्डर के तीन आरोपियों देवीलाल, भीमराज और रामराज को न्यायाधीश रेखा वधवा ने आजीवन कारावास की सजा से दंडित किया। विशिष्ट लोक अभियोजक राजेंद्र कुमार जैन, अधिवक्ता कमल कुमार जैन ने बताया कि 15 अक्टूबर 2014 को तालेड़ा थाना के जाल की झोपड़िया गांव में फसल को पानी पिलाने के मामले में दो परिवारों में झगड़ा हो गया। झगड़े में कालू लाल को चोट लगी, जबकि सत्यनारायण और सीताबाई को गोली लगी। सीताबाई की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। सत्यनारायण और कालूलाल ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। लड़ाई झगड़े में महावीर भी घायल हुआ था। पीड़ित पक्ष ने देवीलाल, भीमराज, रामराज और एक बाल अपचारी के विरुद्ध रिपोर्ट दर्ज करवाई। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायालय में चालान पेश किया। आरपीएससी की ओर से आयोजित प्रतियोगी परीक्षा 2022 में राजनीतिक विज्ञान की परीक्षा में मुख्य अभ्यर्थी की जगह पर डमी अभ्यर्थी बन परीक्षा देने वाले जसवंतपुरा के साविधर राजकीय माध्यमिक स्कूल के व्याख्याता अशोक बिश्नोई को गिरफ्तार किया है, जिसके बाद निदेशक माध्यमिक शिक्षा बीकानेर ने विभागीय कार्रवाई करते हुए अशोक कुमार बिश्नोई को निलंबित कर दिया। जालोर जिला शिक्षा अधिकारी भैराराम ने बताया कि आरपीएससी के अनुभाग अधिकारी ने सिविल लाइंस थाना अजमेर में प्रकरण दर्ज करवाया था, जिसमें बताया कि स्कूल व्याख्याता प्रतियोगी परीक्षा में लाखाराम सफल हुआ था। काउंसलिंग के दौरान लाखाराम ने के एप्लीकेशन फार्म और परीक्षा केंद्र की अटेंडेंस शीट में फोटो और हस्ताक्षर अलग अलग पाए गए, जिसके बाद एसओजी ने डमी अभ्यर्थी अशोक बिश्नोई को गिरफ्तार किया था। पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के मुख्य आरोपी गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के इंटरव्यू मामले में पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट अब अगली सुनवाई 25 जनवरी को करेगा। सुनवाई के दौरान जेल मंत्रालय ने हाईकोर्ट को आश्वासन दिया कि एक साल में सुरक्षा के सभी जरूरी कदम उठा लिए जाएंगे। इतना ही नहीं, बॉडी स्कैनर के लिए केंद्र सरकार से परमिशन चाहिए, इसके लिए लिखा जाएगा। गौरतलब है कि बीती सुनवाई में हाईकोर्ट ने पंजाब सरकार को एफआईआर दर्ज करने और नई जांच कमेटी का गठन करने का आदेश दिया था। पंजाब पुलिस तीन दिन पहले ही गैंगस्टर लॉरेंस पर जेल से इंटरव्यू देने के मामले में पंजाब में दो केस दर्ज कर चुकी है। स्टेट क्राइम ब्यूरो में लॉरेंस और अज्ञात गैंग के मेंबरों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। हाईकोर्ट ने पंजाब सरकार की बनाई एसआईटी की जांच को खारिज करते हुए नई जांच टीम बनाई थी। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री अविनाश गहलोत ने अंबेडकर भवन में विभागीय योजनाओं की पहली समीक्षा बैठक में ही अधिकारियों को सरकार की भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की नीति पर काम करने के निर्देश दिए। उन्होंने बाबा साहेब अंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर पुष्प अर्पित किए। उन्होंने बैठक में कहा कि विभाग में किसी भी प्रकार का किसी भी स्तर पर भ्रष्टाचार स्वीकार्य नहीं है। विभाग की प्रत्येक जन कल्याणकारी योजना का लाभ हर पात्र व्यक्ति को मिले। उन्होंने विभाग की साठ दिवसीय कार्य योजना की जानकारी लेकर लोकसभा चुनावों की आचार संहिता से पहले पूरा करने के निर्देश दिए। मंत्री ने बैठक में सत्तर अधिकारियों को पदोन्नति का तोहफा दिया। मंत्री अविनाश गहलोत ने सीएम अनुप्रति कोचिंग योजना मोबाइल ऐप लॉन्च किया। ऐप से अभ्यर्थी स्वयं के मोबाइल से कभी भी कहीं से भी आवेदन कर सकता है।
प्रदेश भर का नेटवर्क खुफिया एजेंसी की रडार पर होने के बावजूद चाइल्ड पोर्नोग्राफी से जुड़े मामलों में कमी नहीं आ रही है। एक बार फिर दो लोगों पर एफआईआर दर्ज हुई है। दोनों ने नाबालिग बालक के अश्लील वीडियो कंटेंट को सोशल मीडिया पर शेयर किया था। पिछले दस दिनों में जोधपुर जिले में यह छठा मामला सामने आया है। लूणी पुलिस ने बताया कि थाना क्षेत्र के फिंच निवासी कृष्णाराम बिश्नोई व बठिंडा निवासी मांगीलाल के खिलाफ पुलिस ने एक नाबालिग के अश्लील वीडियो कंटेंट को शेयर करने का मामला दर्ज किया है। थाना प्रभारी राजेंद्र चौधरी ने बताया कि दोनों ही आरोपियों ने उनतीस नवंबर को फिंच क्षेत्र में ही अश्लील वीडियो व कंटेंट को शेयर किया था। पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर उनकी तलाश शुरू कर दी है। पाली जिले में एमएससी लीगल क्लर्क ने कोर्ट के साथ ही ठगी कर डाली। उसने जज के फर्जी साइन कर साढ़े अट्ठाईस लाख का चेक अपने साथी के खाते में जमा करवा दिया। जब एसबीआई बैंक से कोर्ट के जज के पास ट्रांजैक्शन का मेल आया तो कोर्ट में हड़कंप मच गया। इसके बाद जज के निर्देश पर अपर सेशन कोर्ट बाली के सीनियर रीडर ने क्लर्क और उसके साथी के खिलाफ केस दर्ज करवाया। पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए साथी बत्तीस वर्षीय मांगीलाल प्रजापत को गिरफ्तार कर लिया। बाली एसएचओ विक्रम सिंह सांधू ने बताया कि अपर सेशन न्यायालय बाली के सीनियर रीडर भंवरलाल बाली थाने में बत्तीस वर्षीय मांगीलाल प्रजापत के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। मांगीलाल ने बताया कि 25 प्रतिशत कमीशन का लालच देकर उसे यह रुपए एडीजे कोर्ट बाली के लिपिक ग्रेड प्रथम निर्मल चंद वर्मा ने जमा कराने को दिए थे। वाल्मीकि समाज ने तीन दिन में सफाई कर्मचारी भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हुई तो आंदोलन की चेतावनी दी है। संयुक्त वाल्मीकि एवं सफाई श्रमिक संघ के नेतृत्व में सफाई कर्मचारी वाल्मीकि समाज ने स्वायत्त शासन विभाग निदेशक हृदयेश शर्मा को अपना चार सूत्रीय मांग पत्र प्रस्तुत किया। इस मांग पत्र में कहा गया है कि सफाई कर्मचारी के चौबीस हजार नौ सौ सत्तावन पदों की भर्ती प्रक्रिया तुरंत प्रारंभ की जाए, नहीं तो तीन दिन बाद पूरे राज्य भर के सफाई कर्मचारी हड़ताल पर उतरेंगे। साथ ही वाल्मीकि समाज उनका साथ देते हुए आंदोलन को अग्रसर होगा। इसकी समस्त जिम्मेदारी प्रशासन की होगी। सफाई श्रमिक संघ के अध्यक्ष नंदकिशोर डंडोरिया ने बताया कि सफाई कर्मचारियों की बैठक के लिए नियमानुसार यह मांग पत्र सौंप कर तीन दिन का अल्टीमेटम दिया गया है। डीग जिले के कुम्हेर थाना इलाके में एक भाई ने अपने बच्चों के साथ मिलकर छोटे भाई की हत्या कर दी। मृतक के परिजनों ने अपने परिवार के लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया। मृतक के बेटे सोनपाल ने दी रिपोर्ट में बताया कि 9 जनवरी को वह अपने खेत में गए थे तो वहां पर विक्रम, संजय, मनोहर, मान सिंह, सत्येंद्र सहित परिवार के कई लोगों पहले से ही योजना बनाकर खड़े थे। वह सभी लोग हमारे हिस्से में ट्रांसफार्मर रखवा रहे थे, तभी इतने में सभी ने मिलकर उन पर हमला कर दिया। कुछ देर में बेटा और उसकी पत्नी भी मौके पर पहुंचे। उन्होंने उसे बचाने की कोशिश की, लेकिन वह उससे मारपीट करते रहे, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।